हे लक्ष मन अनुज को हो उशल तो हो किस कारणी हो आकू लाए तू कैसे हो चुपी बोलो बोलो क्यो हो इतने घबराए क्या हुआ बताओ तो भाई क्यो इतने उतावि ले आए दिखी ये अकेली सीता को आश्रमिने शोड चले आए सुनते ही शिरी मुक्की पुकार चोकी भिरगब राई माता घैबित अधीर व्यंग होकर अकुलाई चिल्ला इमाता इस समय यहां आना मेरा उनकी आज्या सिर्धारण है उनका भी दोस नहीं इसमें आवाज आपकी कारण है मारीच बना था माया म्रग ये गहरी चाल उसी की थी मरते मरते स्वर में मेरे आवाज विशाल उसी थी इस कारण सोच रहा हूं मैं कुछ तो है बीती आश्रम में देता है मेरा वामिनेत अब नहीं जाने की आश्रम कि तंए एफिए अजिए गच्जिए आपकी जाने की वे वे इसमेशन है त्म रहा है है डी जावभ बसुट मेरा है तुमने वह म्रग नहीं देखी, कोक्ले खूक कर बतला दे, तुने वह कोकिल बैनी देखी हंसो मत हसो, बताओ तो चलकर राजी हंसनी को, सिंखो रजो इतना कह दो, देखा है मैथली सिंगनी को, तेरे तारो बन लक्षो वो लोवन देरी किधर कदी, देख उठी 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 मतला, वह इधर गई या उधर गई किसी और हिलोर चकोर गई, मुझे पत्नी व्रत वाले पती की, वह पती व्रता किसी और गई कहां जा चुपी हो ए मितिले कुमारी बड़ी इंतजारी मुझे है तुमारी किसी और बड़ी आनि पकार वे मुझे पत्रय कार बड़ी किसी द्मिडर पत्स आख़ית तुमारी वह दें आख़ मुझे है वह ए मुद्ड़ी ये पनिवासि के दिन तुम्हारे सहारे भी अबन जंगल में मैंने गुजारे ये पनिवासि के दिन तुम्हारे सहारे भी अबन जंगल में मैंने गुजारे तके राह कवल किये फुटिया तुम्हारी बड़ी इंतजारी मुझे है तुम्हार ना दिन चैनी हो रात में निंद आए तेरी याद मुझी को रहरे सताए ना दिन चैनी हो रात में निंद आए तेरी याद मुझी को रहरे सताए हुई हर घड़ी मुझे जीवन की भारी बड़ी इंतजारी मुझे है तुम्हार मुझे ये तुम्हार तिन चैनी हो आए जला जा रहा जला जा रहा मन विरे की अगानी में नहीं चैन पड़ेता है बले घर भी मन में जला जा रहा मन विरे की अगानी में नहीं चैन पड़ेता है बल भर भी मन में बड़ी ही मदन दिल को है बेकरारी बड़ी इंतिजारी मुझे है ये बया लक्षमन ये स्थान हमारे लिए अब कुप्युक्त नहीं है इस स्थान को छोड़ करके हम कहीं दूसरे स्थान पर चलते हैं प्राइब आप प्राइब आप प्राइब आप प्राइब आप जैंक कि बड़ी आप झाल अग प्राइब रहा जैंक गल आगे पारा ग्रधब पत्ति देखा सुमरिन राम चरन की रेखा आगे राष्टे में चलते चलते ग्रज राज दटायों को पड़ा देखा जो राम के चरनों की बंदना कर रहा था कर सरोज सिर्परीज से रपा सेंदो रगवी निरक राम चविता में सुक है विकत भाई सब पीर तब भगवान ने उसके शित पर हाथ फेरा अपने सामने प्रभू को देखा उसकी तमाम पिड़ा समाप्त हो गई तब कैगरद वचन धरीदीरा सुनो राम भंजन भव भीरा ना दशानन यह गतिकीनी तैकल जनक सुता हर लीनी खेनाथ लंकापती रावन ने दशानन ने मेरी अजशा की है और उसी ने माता जानकी जी को हर दिया है तुनों लेजक जिन दिशी गया हूं गुसाई विलपती अति कुर्वी की नाई धेनाथ वो दोस्ट माता जानकी को दक्षिर की दिशा की ओड़े ले गया है और माता मुर्वी की पुथरे विलाप कर रही थी प्रभो दरश लागी प्रबो राके हूं प्राणा चलन चहत अभिक्रपानी दाहना ए प्रभो मेरे प्राण आपके दर्स्टन के लिए बचे हुए थे अब ये चलना चाते है प्रभो राम जी राम कहा तनो राख हुथा ताप मुक मुस्काइ कही तेही बाता ये ताथ तुम अपने शरीर को रखो मैं तुमारे प्राणों को अचल करता हूँ जाकर नाम मरत मुख आवा अद्मों मुख्त हो इस्रुति का आवा ये प्रवो जिनका नाम अंतिम जम्हे में मुख्त पर आने पर वो समस्त भवंदनों से मुख्त हो जाता है सोमम लोचन गोचर आगे रागों देनात के हिलागे वो प्रवु सिरी राम आप मेरे आखों के सम्मुख खड़े हो फिर मैं किसे लिए प्राणों कर खो प्रवु राम जी जलबरी नयन कहार गुराई ताथ करम निजिते गती पाई ये ताथ तुमने अपने करम के निमिक यह गती पाई है परिद वश जिनके मन माही तिनके जगदुर लब कचुनाई ये ताथ जिनके मन में प्रोपकार की भावना होती है उनके लिए संसार में कुछ भी धुलब नहीं है तनुत जिताथ जाओ मम धामा देव कहा तो मैं बोरन कामा ये ताथ मैं तुम्हें क्याद हूँ जिसे की पूरन काज हो सीताहरन ताथ जनी कहो पिताजन जाए जो मैं राम तो खुल सहित कहीं दशान ने आए ये ताथ सीताहरन की बाद पिताजी को मत कहना यदि मैं राम हूँ तो रावन खुल सहित कहेगा इस प्रकार भगवान ने ग्रत राज जटायू की जो गती थी वो अपने हाथों से की और वो अपने प्रम धाम बैकुट धाम को उसको देज दिया अच्छे शब कार भýज दो बैकुट शर्म भाखों से प्राजय झालओ से के लिए सावचे की जो अच्छेश पर वो अपने हाथों से प्रेस्टत आसे साव़ जो प्रिज दोगवाज थासे